आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, हमारा सवाल क्या दिया गया है कि कोई गैस प्रारंभिक आयतन V1 से अंतिम आयतन V2 तक तीन प्रक्रमों में प्रसार करती है, जैसा कि संलग्न चित्र में दिखाया गया है। ठीक है, एक हमारा प्रक्रम कौन सा समदाबी प्रक्रम है, एक हमारा समतापी प्रक्रम है और एक हमारा रुद्धोष्म प्रक्रम है। ठीक है, तो कह रहा है कि इनमें से किस प्रक्रम में गैस द्वारा सबसे अधिक कार्य किया गया होगा, ठीक है, या किया जाएगा। ठीक है, तो हमको ये वक्र जो दिया गया है, जो ग्राफ दिया गया है, वो किसके किसके बीच है, वो दाब और आयतन के बीच में है। ठीक है, तो दाब और आयतन के बीच में जब हमारा ग्राफ दिया होता है और हमसे कार्य की गणना के बारे में पूछा जाता है, तो पीवी ग्राफ में क्या होता है, कार्य जो होता है, ठीक है, वो वक्र द्वारा घेरे गए क्षेत्रफल के बराबर होता है। ठीक है, क्या होता है, उस प्रक्रम के द्वारा, ठीक है, प्रक्रम के द्वारा, ठीक है, आयतन अक्ष पर, ठीक है, आयतन अक्ष पर घेरे गए, अक्ष पर घेरे गए क्षेत्रफल, घेरे गए क्षेत्रफल के बराबर होता है। ठीक है, तो ये बात हमें याद रखनी चाहिए। ठीक है, आयतन अक्ष मतलब क्या होता है, उस वक्र ने और आयतन अक्ष ने कितना हमारा क्षेत्रफल कवर किया है, ठीक है, या उनके बीच में कितना क्षेत्रफल आ रहा है, वही उस प्रक्रम के लिए क्या होगा, किया गया कार्य होगा। ठीक है, तो पूछा गया है किस प्रक्रम में गैस द्वारा सबसे अधिक कार्य किया जाएगा। ठीक है, तो हमने ये नंबर दे दिया ए बी सी डी। ठीक है, तो यदि हम ए बी सी डी का क्षेत्रफल निकाल लें, ठीक है, तो वो किसका क्षेत्रफल आ जाएगा, वो किसके द्वारा किया गया कार्य आ जाएगा, समदाबी प्रक्रम में किया गया कार्य आ जाएगा। ठीक है, तो हम लोग यहाँ पर लिख दें समदाबी प्रक्रम में किया गया कार्य, ठीक है, प्रक्रम में किया गया कार्य किसके बराबर होगा? ये बराबर होगा हमारा क्षेत्रफल ए बी सी डी के, ठीक है, किसके बराबर होगा? क्षेत्रफल ए बी सी डी के, ठीक है, यानी हम ए बी सी डी का क्षेत्रफल निकाल लें तो समदाबी प्रक्रम में किया गया कार्य आ जाएगा, ठीक है। तो इस कार्य को हम लोग क्या नाम दे दे रहे हैं? डब्ल्यू वन नाम दे दे रहे हैं, ठीक है, या डब्ल्यू समदाबी भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो डब्ल्यू समदाबी लिख दिया। इसी प्रकार से समतापी प्रक्रम के लिए क्या नाम दे दे रहे हैं? ये ए हो गया, ये बी हो गया, सी डी, तो इसको हम नाम दे दे रहे हैं ई, ठीक है। तो ए ई सी डी ये अगर हम लोग क्षेत्रफल निकाल लें तो किसमें काम किया आ जाएगा? समतापी प्रक्रम में गैस द्वारा किया गया कार्य आ जाएगा, ठीक है। तो समतापी प्रक्रम में किया गया कार्य, ठीक है, समतापी प्रक्रम में किया गया कार्य क्या मानेंगे हम लोग? डब्ल्यू समतापी, ठीक है, किया गया कार्य क्या हो जाएगा? डब्ल्यू समतापी बराबर क्या हो जाएगा? क्षेत्रफल ए ई सी डी, ठीक है, डब्ल्यू समतापी बराबर क्या हो जाएगा? क्षेत्रफल, किसका क्षेत्रफल? ए ई, ठीक है, ए ई सी डी, ठीक है, ए ई सी डी का क्षेत्रफल यदि हम लोग निकाल लेंगे तो समतापी प्रक्रम में किया गया कार्य आ जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार यदि हम इसको एफ बिंदु नाम दे दें, ठीक है, तो ये क्षेत्रफल यदि हम लोग निकाल लें, ठीक है, कौन वाला? A F C D, A F C D, तो क्या आ जाएगा? रुद्धोष्म प्रक्रम में किया गया कार्य आ जाएगा। तो यहाँ पर हम लोग लिख सकते हैं कि डब्लू रुद्धोष्म जो आ जाएगा, ठीक है, इसी प्रकार, ठीक है, यहाँ पर क्या लिख दें? इसी प्रकार डब्लू रुद्धोष्म जो आ जाएगा वो क्या आ जाएगा? वो आ जाएगा क्षेत्रफल ए एफ सी डी के बराबर होगा, ठीक है। तो हम लोग देख सकते हैं कि इन सभी क्षेत्रफल में जो क्षेत्रफल ए बी सी डी है, ठीक है, क्षेत्रफल ए बी सी डी जो है वो सबसे ज़्यादा है, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये क्षेत्रफल कहाँ से कहाँ तक है? ये पूरा क्षेत्रफल है, ठीक है, बाकी जो है वो इसके ही एक अंश है। तो क्षेत्रफल ए बी सी डी जो है वो सबसे ज़्यादा है। इसका मतलब क्या हुआ कि समदाबी प्रक्रम में किया गया कार्य भी सबसे ज़्यादा होगा। तो हम लोग यहाँ पर लिख सकते हैं कि क्षेत्रफल ए बी सी डी ज़्यादा है किससे? क्षेत्रफल ए ई सी डी से, ठीक है। किससे ज़्यादा है? क्षेत्रफल ए ई सी डी से। क्षेत्रफल ज़्यादा है क्षेत्रफल ए एफ सी डी, ठीक है। यानी कि डब्लू समदाबी जो होगा वो सबसे ज़्यादा होगा, ठीक है। डब्लू समदाबी सबसे ज़्यादा होगा, उसके बाद क्या होगा? डब्लू समतापी होगा, ठीक है, समतापी होगा, और उसके बाद क्या होगा? डब्लू रुद्धोष्म होगा, ठीक है, क्योंकि इसी क्रम में हमारे क्षेत्रफल घट रहे हैं, ठीक है। तो ये हो गया क्षेत्रफल का घटता क्रम और ये हो गया हमारा कार्य का घटता क्रम। तो हमसे पूछा क्या गया था कि इनमें से किस प्रक्रम में गैस द्वारा सबसे अधिक कार्य किया जाएगा। तो सबसे अधिक कार्य किसमें किया जा रहा है? डब्लू समदाबी, ठीक है। यानी कि इसका उत्तर क्या हो जाएगा? समदाबी प्रक्रम में, ठीक है। सबसे अधिक कार्य किसमें किया जाएगा? समदाबी प्रक्रम में, ठीक है। यही हमारे प्रश्न का उत्तर है। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।